यार फाइनली इंडिया और साउथ अफ्रीका का कोई मैच तो हुआ। पहला मैच तो मतलब यार धुल गया था, आप लोगों को पता ही है। कल वाला भी धुलने ही वाला था भाई, जैसे तैसे करके कल का मैच हो गया है और इंडिया को वहां पर को यार हार झेलनी पड़ी है यार। साउथ अफ्रीका ने पांच विकेट से हरा दिया यार हम लोगों को डीएलएस मेथड का यूज करते हुए। I mean हमारी जो बॉलिंग है ना भाई, बहुत बड़ी समस्या है। हम लोगों को ये जो टी ट्वेंटीज हो रहे हैं ना, यहाँ से अपने बॉलर्स की छटनी करनी होगी कि किनको आगे एडवांस करना है और किनको यहीं पर को रोक देना है। तो उसके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। दूसरा बात करेंगे यार टीम इंडिया के बारे में। मतलब देखो हमारी बैटिंग में मतलब यार थोड़ी बहुत खामियां तो हैं ही, लेकिन बहुत ज्यादा पॉजिटिव भी निकल के आ रहे हैं, जिनके बारे में डेफिनेटली इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलो इस मैच का रिव्यू करते हैं भाई। अब देखो सबसे पहले मैं सिलेक्शन से स्टार्ट करने वाला हूं। बहुत से लोगों को मतलब यार सिलेक्शन से भी प्रॉब्लम थी। I think selection कल मतलब यार ठीक ठाक हुए थे, मुझे तो कोई भी मतलब यार कोई अनएक्सपेक्टेड नाम यहाँ पर को नहीं दिखा। मैंने पहले ही मतलब यार जो रिव्यू वीडियो बनाई थी वहां पर को आप लोगों को इस टीम के बारे में बताया था, जहां पर को मैंने बोल दिया था भाई कि यार शुभमन गिल को प्रायोरिटी मिलेगी, because यार शुभमन गिल टीम इंडिया का फेवरेट है। अब बीसीसीआई वालों ने वहां पर को रीजन दे दिया ऋतुराज को बाहर करने का, यार ऋतुराज गायकवाड़ बीमार था वगैरह वगैरह। बट हम सभी जानते हैं भाई ये इन लोगों की टैक्टिक्स होती है किसी भी प्लेयर को बाहर करने की, क्योंकि ऋतुराज गायकवाड़ ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ शतक मार रखा है यार, ऐसे तो उस बंदे को बाहर कर नहीं सकते। एक रीजन चाहिए था, इन लोगों ने हमें रीजन भी दे दिया। लेकिन बात यही है यशस्वी जायसवाल मतलब यार पावर प्ले में मारने के लिए चाहिए, शुभमन गिल को यार मतलब इन लोगों ने प्रेफर किया ऋतुराज के ऊपर। यही वाला सीन है, गिल और ऋतुराज में से एक ही खेलने वाला था, यहां पर कोई एक ही खेला और अगले मैच में भी यही वाली टीम होगी भाई, भले ही हम लोग हार गए। मुझे मतलब यार यहाँ पर को कोई भी चेंजेस होते हुए नहीं दिख रहे हैं। मे बी बिश्नोई आपको अंदर आते हुए दिख सकता है। हाँ भाई बिश्नोई के बारे में बात करें भाई, बिश्नोई भाई नंबर वन टी बॉलर बाहर कर दिया भाई उस बंदे को। चलो ये तो मतलब यार खैर एक्सपेक्टेड था, because जो कुलदीप यादव है इस टाइम पे को हायर की में ऊपर है, but going forward I think यार आपको रवि बिश्नोई के साथ जाना चाहिए, because T twenty में एटलीस्ट वो बंदा मतलब यार ज्यादा स्किलफुल है। बड़े फॉर्मेट्स में आप लोग कुलदीप यादव को लेके जा सकते हो, but I think T twenty में आपको बिश्नोई के साथ जाना पड़ेगा, because वो जो बंदा है ना भाई विकेट टेकर बॉलर है, वो पार्टनरशिप ब्रेकर वाला बॉलर है, वो बंदा आपको मतलब यार पावर प्ले में विकेट लेके दे सकता है, तो बहुत ज्यादा स्किल्स है। तो मैं यही चाहूंगा कि यार रवि बिश्नोई को आगे जाके मौका मिले। बाकी जितनी भी मतलब यार टीम चुनी गई थी कोई दिक्कत नहीं भाई, मैं तो मतलब यार यही एक्सपेक्ट कर रहा था। तो चलो भाई मैच के बारे में बात करते हैं, जहां पे कोई इंडिया कल यार पहले बैटिंग कर रही थी और हमारे दो गोल्डन ओपनर्स भाई दो गोल्डन डक्स लेके भी गए हैं अपने घर को यार। भाई साहब गोल्डन तो नहीं कहूंगा मतलब यार, लेकिन फिर भी दोनों के दोनों जीरो में आउट हो गए यार। अब देखो यशस्वी जायसवाल से मुझे बहुत ज्यादा उम्मीद है, सही बताऊं इस बंदे ने जीरो मार रखा है, कोई वरीज नहीं है। एक मैच में परफॉर्मेंस मतलब यार ऊपर नीचे हो जाता है भाई, मैं मानता हूं, but we need Yashasvi Jaiswal in the power play भाई। आप लोगों ने साउथ अफ्रीका का पावर प्ले देखा होगा, तो भाई अगर आपको वैसा स्टार्ट चाहिए ना तो वो ऋतुराज गायकवाड़ और शुभमन गिल लाके नहीं देंगे भाई, ये दोनों थोड़ा टाइम लेते हैं उसके बाद जाके शॉट्स खेलते हैं। तो आपको शुभमन और ऋतुराज में से सिर्फ एक बंदा चाहिए, आप जिसको रखते हो भाई, मैं किसी को भी फेवरेट नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा गिल को खिलाना है गिल को खिलाओ, ऋतुराज को खिलाना है ऋतुराज को खिलाओ। एक एंकर आपको चाहिए मैं मानता हूं, और आप लोग एक एंकर के साथ जा भी रहे हो। इन लोगों ने गिल को चुन रखा है, देखते हैं ऋतुराज को कब मौका मिलता है। बट दूसरे एंड में आपको डेफिनेटली यशस्वी जायसवाल चाहिए भाई, मतलब अगर सीनियर्स आ जाते हैं वो अलग बात होती है, लेकिन अगर सीनियर्स नहीं आ रहे हैं तो आपको यशस्वी जायसवाल को ओपनिंग में रखना पड़ेगा। ठीक है कल आउट नहीं हुआ, लेकिन ये जो चीज है ना भाई दूसरे मैच में बदलती हुई भी दिखेगी, जब मतलब यार यशस्वी जायसवाल वो फियरी स्टार्स दे रहा था ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, आप लोगों ने देखा ही होगा, वहां पर को तो सबको मजे आ रहे थे। कल जीरो में आउट हो गया था, लोग बोलने लग गए भाई इसको बाहर करो, इन दोनों को ओपनिंग करो। एक मैच के बेसिस पे जज मत करो भाई, अभी अगला मैच भी है, वेट करो वहां पर को मतलब यार कैसा परफॉर्म करता है।
देखते हैं भाई, आपको पावर प्ले का यूज करने वाले प्लेयर्स चाहिए। तो ये दोनों मतलब यार कल जीरो में आउट हो गए थे। उसके बाद आया tilak varma, जो मतलब यार श्रेयस अय्यर के बदले आया था। अब श्रेयस अय्यर को ड्रॉप कर रखा है तो tilak varma को अपना जो वर्थ है उसे प्रूफ तो करना ही था भाई। और इस बंदे ने क्या वर्थ प्रूफ किया यार, पावर प्ले का जो फायदा उठाया ना इसने और suryakumar yadav ने। I mean देखो हमारे दो विकेट गिर गए थे, आप लोग क्या एक्सपेक्ट करते हो टीम इंडिया से कि ये लोग थोड़ा बैकफुट में चले जाएंगे, आराम से खेलेंगे करके, लेकिन नहीं भाई, this is new India, हम लोग घर में घुस के मारेंगे भाई। और ऐसा ही हम लोगों ने कल किया भी है, बताया tilak varma ने वहां पर को किया काउंटर अटैक, सूर्य कुमार ने वहां पर को किया काउंटर अटैक। हमारे दो विकेट जरूर गिर गए थे, लेकिन दोनों ने भाई बहुत ही बेहतरीन काउंटर अटैक किया और हमें पावर प्ले का यूज करके दिलाया, जो कि टी ट्वेंटी की नेसेसिटी है। ये चीज हम लोग ना ओडीआई वर्ल्ड कप में करने में नाकाम रहे थे, पता है जब रोहित शर्मा का विकेट गिर गया था हम लोग पूरा शेल में चले गए थे, लेकिन इन लोगों ने काउंटर अटैक किया, जिसकी वजह से जो हमारा स्कोर है ना भाई बहुत ही अच्छा आपको देखने को मिला पावर प्ले में। ऑल the power play में यार tilak varma आउट हो गया था, लेकिन उसके बाद आया मेरा फेवरेट यंगस्टर भाई rinku singh। Rinku singh भाई साहब यार, तुम किसी को वापस ले आओ भाई टी ट्वेंटी टीम में, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम सीनियर को वापस लेके आ जाओ, अगर तुमने rinku singh को इस टीम से बाहर भेजा ना भाई, भाई बहुत ही ज्यादा डिसअपॉइंटेड हूंगा, because this guy is here to rule man. ये बंदा मिडिल ऑर्डर में बहुत ही ज्यादा कमाल का है, जिसको बाहर करना है तुम कर दो, लेकिन rinku singh को आपको वर्ल्ड कप की स्क्वाड में रखना है, वर्ल्ड कप की स्क्वाड में नहीं, वर्ल्ड कप की प्लेइंग इलेवन में रखना है, because ये बंदा हिटिंग एबिलिटीज के साथ साथ भाई एंकर भी कर सकता है। पहले की दस बॉल देखो इसकी, भाई आराम से खेला इस बंदे ने वहां पर को, लेकिन उसके बाद पता था कि यार आपको शॉट्स मारने हैं, क्या कमाल की हिटिंग की यार, चौके चौके चौके, और वो जो छक्का मारा भाई क्या पावर से मारा भाई, खिड़की टूट गई यार साउथ अफ्रीका वालों की। भाई साहब rinku singh ने ना सही में यार मेरा दिल जीत लिया है। कल इस बंदे ने बनाए 39 बॉल्स में 68 रन। एक्सेलरेशन ऐसा होता है पता है, देखो ऋतुराज गायकवाड़ या फिर शुभमन गिल बहुत ज्यादा टाइम ले ले रहे हैं टी ट्वेंटी में, तभी मैं कहता हूं आपको इन दोनों में से सिर्फ एक प्लेयर चाहिए। rinku singh ने भी ना पहले की 10 बॉल में थोड़ा सा आराम से खेला, लेकिन उसने ज्यादा टाइम नहीं लिया भाई अपना जो मतलब यार स्टांस है उसे बदलने में, भाई वो बंदा कंसिस्टेंटली ये चीज कर रहा है। तो rinku singh डेफिनेटली भाई स्टार यार, भाई सही बता रहा हूं। suryakumar yadav के बारे में बोलने की जरूरत है यार, टी ट्वेंटी का बीस प्लेयर है भाई, 36 बॉल में 56 रन ये भी बना के गया था। tilak varma ने बनाए 20 बॉल में 29 रन, और लास्ट में यार जडेजा भैया भी थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन देके चले गए, 14 बॉल में इस बंदे ने बनाए 19 रन। तो इंडिया ने मतलब यार 19.3 ओवर्स के बाद बनाए थे 180 पे 7, लेकिन डीएलएस मेथड की वजह से साउथ अफ्रीका को चेस करने थे भाई 15 ओवर्स में 152 रन, जो कि बहुत ही ज्यादा टफ थे भाई, 10 के आसपास का रन रेट चाहिए था और इन लोगों ने वो करके भी दिखा दिया। लेकिन उससे पहले यार साउथ अफ्रीका की बॉलिंग के बारे में बात करते हैं। मैंने आप लोगों को तबरेज शम्सी के बारे में पहले ही बताया था, इस बंदे का मैचअप था suryakumar yadav के साथ, उस बंदे का विकेट भी लेके गया। जरार कौरजी के बारे में तो मैं इतनी ज्यादा तारीफ कर रहा हूं, आप लोगों को पता ही होगा, ये बंदा 3 विकेट भी लेके गया। बोल रहा हूं ना भाई आईपीएल ऑक्शन में इसका प्राइस बहुत ज्यादा जाने वाला है, इसीलिए भाई डेथ में कितनी कमाल की बॉलिंग कराई, हैट्रिक ले ही ली थी भाई। अगर क्या पता मतलब यार वो 3 बॉल भी कराने को मिल जाती, शायद हैट्रिक आपको वहां पर को देखने को मिल सकती थी, because यार उछल्ले बल्लेबाज थे। मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा कमाल की बॉलिंग कराई। मार्को येंसन नई बॉल के साथ बहुत कमाल की बॉलिंग करा के गया। लिजार्ड विलियम्स ने भी अच्छी बॉलिंग कराई थी, बीच बीच में पिट गया था वो अलग बात है। और मार्करम भाई साहब यार ये होती है भाई सिक्स बॉलिंग ऑप्शन, इसीलिए आपको चाहिए। इंडिया वाले सिक्स बॉलिंग ऑप्शन का यूज ही नहीं कर रहे हैं। और भाई यहां देखो मार्करम नाइनटीन ओवर करा के चले गया और बंदे को विकेट भी मिला। जितेश शर्मा के साथ इस बंदे का मतलब यार मैचअप था और उसका विकेट भी लेके गया। दैट वाज अमेजिंग। अब बात करते हैं साउथ अफ्रीका की इनिंग्स के बारे में। यार देखो 154 रन जो होते हैं ना वो बहुत ज्यादा रन होते हैं, वो भी 15 ओवर में यार 10 के आसपास आपको रन रेट चाहिए। तो भाई इट वॉज नॉट ईजी, लेकिन इन लोगों को पता था हमें पावर प्ले को मैक्सिमाइज करना है करके, और इन लोगों ने ठीक वही किया भाई। क्या कमाल का पावर प्ले इनका रहा यार। देखो पहला ओवर कौन कराने आया? सिराज भैया, कितने रन पिटा के गए? 14। दूसरा ओवर कौन कराने आया? अर्शदीप भैया, कितने रन पिटा के गए? 20। तीसरा ओवर कौन कराने आया? जडेजा, जिसने मतलब यार थोड़ा सा रनगति में विराम लगाया, पांच ही रन दिए और यार एक रनआउट भी हो गया था उसके ओवर में। चौथा ओवर कौन कराने आया? मुकेश कुमार, कितने रन देके गया भाई? 13। आखिरी ओवर पावर प्ले का कौन कराने आया? arshdeep singh, कितने रन पिटा के गया भाई? 11। तो यार पावर प्ले में जिस तरह की बैटिंग की है ना साउथ अफ्रीका ने, आधा गेम तो इन लोगों ने वहीं पर को जीत लिया था। पांच ओवर के बाद इनका स्कोर था 67 पे 1। भाई ये जो स्कोर था ना इसने पूरी एक नींव तय कर दी थी। I know मतलब यार बहुत ज्यादा ड्यू थी, आप लोग मतलब यार इंडियन बॉलर्स को उतना ज्यादा क्रिटिसाइज नहीं कर सकते हो, लेकिन फिर भी आपको कंट्रोल तो करना पड़ेगा यार, इतने रन नहीं दे सकते हो भाई, पानी भी आ रहा है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इतने रन नहीं दे सकते हो। तो हमारी जो बॉलिंग है बहुत ज्यादा बेकार रही है। और सही बताऊं arshdeep singh मेरे ख्याल से यार आप बाहर जाते हुए दिख रहा है, क्योंकि मुकेश कुमार ने उसकी जगह ले ली है। इवन दो कल का मैच में मतलब यार दोनों ने रन पिटाए थे, लेकिन फिर भी मुझे लगा कि यार Mukesh Kumar is better. I think Mukesh Kumar के साथ टीम इंडिया को जाना चाहिए। जसप्रीत बुमराह हमारा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में एक बॉलर हो जाएगा, दूसरा हमें सिराज मिल गया है, तीसरा उसका साथ देने के लिए मेरे ख्याल से मुकेश कुमार आपको वहां पर को दिख सकता है। एक तो दीपक चाहर ऑब्वियसली होने वाला है नंबर आठ के स्पॉट पे, उसी बंदे को खेलना है। तो हमारी बॉलिंग कल बहुत ही ज्यादा गंदी रही है। और सही बताऊं साउथ अफ्रीका की तरफ से जो जो मतलब यार मेरे पिक थे सबने यार रन बनाए। मैंने कहा था रीजा हेंड्रिक बहुत कमाल का होगा, इसे आपको ध्यान में रखना है, बंदे ने रन बनाए। दूसरा मतलब यार ब्रेट्सकी के बारे में खैर मैंने कुछ कहा था, मार्करम आपको पता ही है कमाल का ऑलराउंडर है, इस बंदे ने रन बनाए। ट्रिस्टन स्टब्स, इसके बारे में मैंने आपसे क्या कहा था, ये बंदा यहां पर को सबसे ज्यादा रन बनाने वाला प्लेयर है, तो बारह बॉलों में चौदह रन इसने बनाए। मेरे ख्याल से यार मिला जुला परफॉर्मेंस था साउथ अफ्रीका की तरफ से और बहुत ही ज्यादा कमाल की बैटिंग हुई है। जो इनका गेम था पावर प्ले में यहाँ डन एंड डस्टेड वाला हो गया था, उसके बाद तो खाली फॉर्मेलिटी बची थी। इंडियन बॉलर्स एक बार मतलब यार पिट गए थे तो उसके बाद इन लोगों ने पीछे मुड़ के देखा नहीं, पिटते ही गए पिटते ही गए पिटते गए। थोड़ा सा मतलब यार मिडिल ओवर्स में इन लोगों ने कंट्रोल करने की कोशिश की, लेकिन that was not enough because power play में जितने रन पिटाए थे भाई वो आसान नहीं होने वाला था। बारिश आई थी तो यार मजाक थोड़ी चल रहा है। तो यार हमारी बॉलिंग में कहूंगा कि यार उतनी कुछ खास हुई नहीं। तीन ओवर में सत्ताईस यार मोहम्मद सिराज ने पिटाए, अर्शदीप तो भाई दो ओवर में इकतीस रन देके चले गया, जडेजा ने तीन ओवर में मतलब यार अट्ठाईस रन दिए, मुकेश कुमार तीन में चौंतीस, कुलदीप यादव तीन में छब्बीस। तो यही वाला सिनारियो रहा। बारिश की वजह से यार हमें हमारी रियल बॉलिंग देखने को नहीं मिली। देखते हैं मतलब यार अगले मैच में क्या यही टीम हमारी खेलती है नहीं खेलती है। आई थिंक रवि बिश्नोई को अंदर लेके आना चाहिए यार, वो बंदा टी ट्वेंटी का ज्यादा अच्छा बॉलर है। आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ rinku singh की जो पारी है ना कितना रेट करना चाहोगे भाई? मैं तो दस में से दस करना चाहता हूं यार।